नमस्कार दोस्तों एक बाद फिर से आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है आने टेक्नोजी के इस नए अमीजिंग विडियो पर हम हमेशा के तरह आपके सेप्टी एन शुरक्सा को हमेशा ध्यान रखते हैं और इसलिए दोस्तों आप सभी के लिए हमेशा हम नह नह डिफें इसलिए विडियो के लास तक चरूड देखेगा दोस्तों नाइप एक ऐसा टूल है जो सरवाइवल और इसलिफेंस दोनों ही सिच्वेशन्स में बहुत जादा काम आते हैं पर मौर्फिंग करम बिट नाइप को किसी और नाइप की तरह नहीं बलकि प्रीमियूम तरीके से डिजैन किया गया है बैसिकल किसी और फोल्डिन नाइप को अनफोल्ड करते समय वहाथ में लग सकता है पर यह नाइप को इस तरह से डिजैन किया गया है जो लुक करते समय कोई दिककत नहीं होती जीरो प्रुफाइल क्लिपिंग के बदलत आप इसे अपने पॉकेट में बड़े आराम से रख सकते हैं साथ ही यह हाई करवन स्टेनले स्टील से बनी है जो काफी टीरोबल एंड सार होता है दोस्तो इस तरह के नाइप आपको सर्वाहवल सिच्वेशन्स में काफी मदद करने वाले हैं सकारदे HCHF 50F T-Handle Fixed Blade Knife बात अगर self-defense की हो तो इस तरह के push dagger काफी ज़्यदा काम में आ सकते हैं दोस्तो इसे आप एक locket की तरह भी अपने साथ केरिकर के कहीं भी लिए जाए आ सकते हैं 9CR18move high carbon stainless steel से इसे बनाया गया है जो durability में भी काफी ज़्यदा आगे है High protecting powered with lighter weight इसे एक next level defensive weapon बनाते हैं TPET handled इस push dagger को पकड़ना और यूच करना भी काफी ज़्यदा आसान होता है इसका market price लगवग 1349 रुपीज है जिसे आप decision में दिये गए परचेश के link से परचेश कर सकते हैं Scar the HCH509R folding knife आपको अभी एक linear lock folding knife दिखाने जा रहा हूँ जो tactical uses and survival situations में आपकी काफी ज़्यदा काम आएगा titanium coating होने के बज़े से यह knife corrosion free रहता है काफी ज़्यदा unique design and look के साथ performance भी काफी ज़्यदा तगड़ा रहता है यह folding knife 9CR 18M high carbon stainless steel से बनी होती है जिसे आप rough काम में भी इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तो इसका market price है लगभग 15 dollar Scar the T handled knife हम अलग-लग जगाहों पे जाते हैं नएने लोगों से मिलते हैं और कही ना कहीं हम सबको अपने safety की भी पिकर भी रहती है जो कि रहना भी जाए तो अगर आप एक tiny self-defense tool अपने साथ हमीज़ा रखना चाहते हैं तो scar the T handled knife आपको बहुत पसंद आएगा इसे आप chain के तरह अपने गले में लोगेट की तरह पहन सकते हैं सिंगिल पीस अप 9CR18 मॉप हाई कारबन स्टेनलेस स्टील से बनी ये नाइट काफ़ी light weighted and durable है T shaped handle इसे और भी ज़्यादा सांदार बनाता है जिसे आप कहीं भी सीग्रेटली रख सकते हैं तो आपको ये नाइट कैसा लगा हमें comment box में चुरूर बताएगा Scare Day Boost Dagger The Samilia is Double Age Boost Dagger से ये एक बहतरिन personal self-defense tool है जिसे आप कहीं भी अपने साथ केरी करके ली जा सकते हैं Nylon Fiber से बना इसका handle काफ़ी अच्छा grip देता है जिसे आप इसका काफ़ी अच्छे से पकड़ सकते हैं और यूज कर सकते हैं इसका धारदर blade stainless steel से बनी होती हैं जो काफ़ी जिदा strong and durable होते हैं 3.5 inch ये blade काफ़ी सार्फ होने के साथ साथ light weighted भी है और दो और इस blade के साथ आपको एक nylon fiber matted sock absorber case भी मिल जाता है जिसे आप अपने belt या pocket में clip कर सकते हैं पर्सनल self-defense gadget में इस तरीके की scar दे पूस्टे अगर बाकिया में एक बहतरी choice हो सकता है आप अपने बचाप के लिए throwing knives का इस्तिमाल करना चाहते हैं तो piece is sock knives के तरप से आने वाला sock fling overall length 9.5 inch होने के साथ साथ easy to carry है 9 CR 18 move stainless steel made at EA knife काफी जदा durable and corrosion less है 7 feet तक लंबी paracotter रसी इसके handle पर आपको देखने को मिल जाएगे जो जरुरत पनने पर आप यूज कर सकते हैं इसे purchase करने पर आपको यह ballistic nylon seat के साथ pack of 3 knives देखने को मिल जाएगा दोस्तो आपको अगर ऐसे ही cell defense knives के उपर एक पूरा dedicated वीडियो देखना है तो आप I button में click कर सकते हैं वहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगा और इसे एकसर यूज किया भी जाता है इसी कड़ी में आप अगर एक ऐसा knife चाहते हैं जो थोड़ा सा unique हो और specially cell defense के लिए बनी हो तो पीस है कारम बीट फैड सीएस गो Cell defense या फिर survival situations के लिए आप इस बहतरी knife का इस्तिमाल कर सकते हैं इसके साथ आने वाले knife on cover इसे damage होने से बचाता है साथ ही ये knife काफी जादा तेज और सार्फ होता है जिसे आप adventurous trip या फिर hiking बगरा के लिए भी इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तो हमेंगर एक ऐसा tool मिल जाए जो defense tool के साथ साथ multi tool हो और किसी को देख के ये पता भी ना चलेगी ये कोई weapon हो सकता है तो मजा ही आ जाएगा पेस है ये sock pop greed जिसे आप अपने mobile phone से attach करके इस्तिमाल कर सकते हैं साथ ही इस पे आपको एक attached mini tactical knife देखने को मिल जाएगा जिसे आप बोडल ओपनर, screwdriver और mini tactical knife की तरह इस्तिमाल कर सकते हैं इसे अगर आप purchase करना चाहते हैं तो इसका buying link मेंने decision box में देदिया है REV Robotics Enhanced vehicles दस्तों आपको अगर gaming purpose के लिए एक high-tech robotic and AI feature RC car चाहिए तो मिल ये REV से इसे mobile के साथ connect करके mobile से ही operate कर पाएंगे जब आसान है, jump and surge जैसे accents को भी ये बड़े आराम से कर लेता है इसके official application को play store से download कर आप इसे access कर पाएंगे और तो और बात करें इसके looks and pairing performance के तो वो दोनों ही बहुत ज़दा सांदार है और तो और ये AI best RC car आपको कहसा लगा हमें comment box में जरुर बताएगा सायर कार दोस्तो हम सभी ने RC cars याने remote control cars कभी ना कभी तो चलाया ही होगा पर इस तरह के RC cars साय थी आपने देखा हो इसमें खास बात ये है कि ये car खड़े खड़े ही अपने axis के चारो तरब घूम सकती है साथी इस तरह से rotate करती है और direction change करती है कि वो देखने में बाके में बहुत ज़्यादा लाजबा पर यूनिक लगता है इस car को आप approach में भी बड़े ही अराम से चला सकते हैं और इसका power भी काफी ज़्यादा होदा है जिसे operate करना भी बहुत ज़्यादा मज़दार वाली बात है नेbula capsule देस्तो आज हम कहीं न कहीं इतने ज़्यादा विजी हो चुके हैं कि घर में बैठ कर अपने पसंदीदा source का मज़ा नहीं ले पाते और mobile phone का display छोटा होने के कारण उतना ज़्यादा मज़ा भी नहीं आता ऐसे में आप इस portable cinema नेbula capsule का इस्तेमाल कर सकते हैं जो एक projector है जहां 3600 प्लस Android TV apps इंस्टॉल किये जा सकते हैं जो कि एकमाल की बात है अब कहीं भी हो जब चाहें तब आप एक बड़ी screen पर अपने फेबराइट शो और मोवीज बगरा का मज़ा ले सकते हैं लगबक 100 इंचिस तक आप विडियोस और फोटोस को प्रोजेक्ट कर सकते हैं इसे अपने mobile phone से भी connect करके अक्सेस कर पाएंगे JBL Party Box दोस्तों JBL के speakers कैसे होते हैं ये तो हम सभी को पता है पर आपको अगर high base speaker party and functions बगरा के लिए चाहिए तो इसे एक बार देख सकते हैं JBL के signature sound के साथ तीन तरह के अलग-अलग light modes मिल जाते हैं meter, pulse and party mode पांच घंटे में full charge हो जाने वाला 10,000 mAh की बैटरी लगे होने के कारण इस पर आपको 18 hours की play time मिल जाते हैं इस पर आप mics and guitar को attach करके access कर पाएंगे साथे wireless Bluetooth streaming और USB playback जैसे features भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा अपने mobile phone के साथ इसे connect करके access कर पाएंगे तो इस amazing सा party box के लिए एक प्यारा सा like तो बनता है capsule personal dishwasher दूस्टो tasty food खाना तो सभी को अच्छा लगता है पर खाना जितना important है उतना ही बर्तन बगेरा को साब रखना भी किकि वो directly हमारे health के साथ relate करते हैं इसलिए hygiene maintain करना भी बहुत ज़दा ज़रूरी है पर इन सभी बर्तनों को साब रखना भी बागे में बहुत ज़दा time taking हो जाता है तो अगर आप एक ऐसा device चाहते हैं जो आपकी ये काम को चुटकियों में कर दे पीस है capsule personal disorder अलग-अलग तरह की कुकुएर्स और एडिसन्स बगेरा सभी sizes के आप इसके अंदर रख सकते हैं साथ ही glass, splits, cups इन सभी को 15 मिनिट में ही साफ कर देगा अमेजिंग बात तो यह है दोस्तों कि यहाँ पे आप fruits बगरा भी साफ कर सकते हैं साथ ही अपने अलग-अलग डेली यूच चीजों को आप इसमें disinfect कर सकते हैं तो इस लाजवाब home product लिए प्यारा सा like तो बनता है दोस्तों आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like कर दीजेगा और कौन सक gadget आप purchase करना चाहते हैं उससे हमें comment box में जुरू बताएगा साथे आपको अगर survival gadgets के उपर वीडियो देखना है तो नीचे दिखाएगा किसी भी वीडियो का आप click कर सकते हैं और वो देख सकते हैं चैनल में आने के लिए वीडियो देखने के लिए like करने के लिए अब सभी को बहुत बहुत धन्यवाद चैनल में ना है तो कर दिए subscribe और bell icon और में set कर दीजेगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद